रोज़ रोटी सब्जी और चावल दाल खा के सब बोर से हो गए थे, तो आप भी अगर बोर हो गए हैं तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही स्पेशल सी ये रेसिपी जो आपको सच में बहुत नई लगेगी, आपने कभी बनाया नहीं होगा। तो इसको बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप बेसन। कोई से भी बेसन आप ले सकते हैं, मोटे बारीक जो भी आपके घर में अवेलेबल हो। इसमें हम कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, आधी छोटी चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर। आप चाहें तो इसमें गरम मसाला या किचन किंग भी डाल सकते हैं। इसमें बहुत सारे मसालों का यूज़ नहीं करना होता है। आधी छोटी चम्मच डाल दिया इसमें हींग। हींग डालना बहुत ज़रूरी है, जिससे आपकी रेसिपी एकदम बढ़िया, टेस्टी और डाइजेशन के लिए भी अच्छी रहेगी। नमक डाल दिया है आधी छोटी चम्मच के आसपास ही। नमक बहुत कम डालना है और आधी छोटी चम्मच ही डालेंगे इसमें कुकिंग ऑयल। अब इस मिक्सचर को हमें बाइंड करना है दही के साथ। पानी का यूज़ नहीं करना है। हमने यहाँ पर दो से ढाई चम्मच के आसपास दही लिया है, उसी से हम इसको अच्छी तरीके से गूँथेंगे। ध्यान रहे, अगर पानी आप डाल देंगे तो आपकी रेसिपी बहुत सॉफ्ट नहीं बनेगी, लेकिन अगर आप दही से मिक्स करके बनाते हैं तो टेस्टी होने के साथ साथ ये काफ़ी सॉफ्ट भी बनती है। तो आप दही से ही इसको बाइंड कीजिएगा। दही थोड़ी खट्टी भी हो तो भी चलेगा। मैंने इनको अच्छी तरीके से गूँथ लिया है और एकदम सेमी सॉफ्ट सा डो इसका तैयार किया है। ये देखें, ना ज़्यादा हार्ड है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट। तो चलिए अब इसको हम थोड़ी देर रखते हैं और पानी उबलने के लिए रख देते हैं एक अलग सी कढ़ाई में। लगभग दो कप जितना पानी मैं इसको बॉईल होने के लिए रख रही हूँ। जब तक पानी बॉईल होता है मैं इस डो पे थोड़ा सा तेल लगा लूँगी ताकि ये हाथों पे चिपके नहीं। और अब इसकी छोटे-छोटे से हमें गोलियाँ बनानी है। आप जितनी बड़ी चाहें उस हिसाब से बना सकते हैं, चाहे तो कट करके एक एक जैसा शेप भी दे सकते हैं, लेकिन मैं इनको हाथों से रफली इस तरीके से छोटे-छोटे से बॉल्स इस तरीके से बना लूँगी और ये करने में बहुत मज़ा आता है। मैं जब बना रही थी तो मेरा बेटा भी आ गया और साथ में हम दोनों ने मिलकर ये सारा बना लिया। देखिए इतने सारे बॉल्स बनकर रेडी हुए हैं और सारे एक समान ही हैं लगभग। तो अब हमें क्या करना है, इसको उबलते हुए पानी के अंदर डालना है। तो पानी में लगभग आधी छोटी चम्मच तेल डाल दीजिएगा ताकि ये बॉल्स जो है वो आपस में चिपके नहीं। और जब आप डालें तो पानी अच्छी तरीके से उबल रहा होना चाहिए। फ्लेम को थोड़ा सा हाई कर दें जब आप इन बॉल्स को डालें, क्योंकि अगर फ्लेम कम रहेगा तो ये हो सकता है कि आपस में चिपकने लगें या फिर तले में बैठ भी सकते हैं। जब ये अच्छे से कुक हो जाएंगे तो पानी में इस तरीके से तैरने लगेंगे, तब आप समझ जाइए कि बढ़िया से ये कुक हो चुका है। तो अब इसको निकालने की बारी आती है। ज़्यादा देर नहीं पकाना है क्योंकि ज़्यादा पक जाएंगे ना तो ये बढ़िया हार्ड हो जाएंगी। हमने इसमें सोडा का यूज़ भी नहीं किया है। तो बस इनको निकाल कर रख लें और जो बचा हुआ पानी है ना इसको फेंकना बिल्कुल नहीं है। इसका इस्तेमाल हम इस रेसिपी में करेंगे क्योंकि वो बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए इस पानी को हम छान करके अलग बर्तन में रख लेंगे साइड में, बाद में इसका यूज़ करेंगे। और अब एक छोटी सी ओखली ली है, उसमें कुछ सूखे मसाले हमें कूट कर तैयार करने हैं, जिसमें एक छोटी चम्मच डाल दी है साबुत जीरा, लगभग पंद्रह से सोलह मैंने काली मिर्च ली है, लगभग एक छोटी चम्मच ही, और एक छोटी चम्मच सौंफ। आप चाहें तो इसमें साबुत धनिया भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है। और अभी इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें कूटना है और दरदरा सा करना है, बहुत बारीक मिक्सी में नहीं करना है। कूट लेने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है जब हम इस रेसिपी को बनाते हैं।
चलिए अब मैंने दूसरी कढ़ाई में लगभग चार से पाँच चम्मच तेल डाल दिया है। तेल हमारा मीडियम गर्म होना चाहिए, ज़्यादा गर्म अगर तेल में डालेंगे तो वड़ियाँ जल्दी ही क्रिस्प हो जाएंगी, जलने लगेंगी। हमें मीडियम गर्म तेल में ही इन वड़ियों को डालना है और लगातार थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते रहना है। अब आप सोचेंगे हमने इनको बॉयल भी किया है, फिर इनको फ्राई भी कर रहे हैं। वैसे कुछ खास ज़रूरी नहीं है इनको फ्राई करना, लेकिन फ्राई कर देने से ना टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। तो मैं आपको यही बोलूँगी कि थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लीजिए, ज़्यादा तेल भी नहीं सोखती है, सारा तेल ऐसे ही रह जाता है। तो चलिए जब तक ये फ्राई होते हैं, हम यहाँ पर इसको तैयार करने के लिए स्वीट कॉर्न का यूज़ यूज़ भी करने वाले हैं। और स्वीट कॉर्न के सारे दाने हम इसमें से निकालेंगे। लगभग आधा टुकड़ा मैंने स्वीट कॉर्न का लिया है। सारे दानों को मैं चाकू से निकाल रही हूँ। आपके पास कोई और रास्ता है तो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, मेरे लिए हेल्पफुल होगा। चलिए अब मैं थोड़े से प्याज को भी चॉप करूँगी बारीक बारीक से, क्योंकि हमें इस रेसिपी के लिए एकदम बारीक से चॉप की हुई प्याज चाहिए। तो लगभग एक प्याज को मैंने बारीक बारीक काट करके रख लिया है। प्याज भी हमारा रेडी है और स्वीट कॉर्न भी। अब हमने जो फ्राई करने के लिए वड़ियाँ रखी हैं, देखिए ये भी अच्छे से सिक गई हैं। इनको मैं निकाल कर दिखाती हूँ कि कितने ज़्यादा सॉफ्ट हैं, एकदम रुई की तरह नरम। आप इनको हाथों से दबाएंगे ना तो तुरंत ही ये चिपक जाएंगे, यानी पिचक जाएंगे। तो देखिए मैंने इनको निकाल लिया है और आप कढ़ाई में देखें जितना तेल मैंने डाला था ना वो पूरा का पूरा तेल कढ़ाई में बचा ही है। ये देखें कितने सॉफ्ट बने हैं, एकदम नरम है। तो यहाँ पर कढ़ाई में मेरे पास ज़्यादा तेल है तो मैं इसमें से दो चम्मच तेल निकाल दूँगी और बाकी के दो चम्मच छोड़ दूँगी। इसी में हम इस पूरी रेसिपी को बनाएंगे, क्योंकि ज़्यादा तेल मैं अवॉइड करती हूँ, कम तेल में ही ज़्यादा अच्छा रहेगा खाना बनाना। तेल अभी गर्म है, इसमें मैंने डाल दिया है आधी छोटी चम्मच जीरा, एक बड़ी इलायची, तीन लौंग और थोड़ा सा तेज़ पत्ता। इन सारे मसालों को अच्छी तरीके से भून लें। चाहे तो आप भूनने के बाद इनको निकाल भी सकते हैं, मैं इनको निकालूंगी नहीं। मसालों को भूनने के बाद हम इसमें एक बड़े साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ डाल देंगे। तो ध्यान रहे आप जो भी प्याज डाल रहे हैं, चाहे वो ग्रीन वाले प्याज डालें या सूखे वाले, बहुत ही बारीक बारीक काट के डालिएगा, क्योंकि लंबे लंबे प्याज रहेंगे ना तो वो देखने में अच्छे नहीं लगते। और अब जो कूट कर मसाला तैयार किया था ना वो डाल देंगे। इससे इस रेसिपी में बहुत बढ़िया खुशबू भी आती है और टेस्ट भी आता है। एक चम्मच डाल दिया मैंने लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें भुनना है जब तक कि हल्के से सुनहरे ना होने लगे। यहाँ पर मैंने स्वीट कॉर्न के साथ थोड़ी सी मटर के दाने भी लिए हैं। आप दोनों में से कोई एक यूज़ कर सकते हैं या फिर दोनों भी डाल सकते हैं। मुझे दोनों ही पसंद है क्योंकि मटर का बढ़िया वाला सीज़न चल रहा है तो डालना बनता है। तो यहाँ पर मैंने मटर भी डाल दिया है और स्वीट कॉर्न भी डाल दिया है। दोनों मैंने चौथाई चौथाई कप के आसपास लिया है। इन्हें भी इसी मसाले के साथ डाल करके कुछ सेकंड्स के लिए भुनेंगे। और अब चलिए हमने चावल तैयार करना है। तो मैंने एक कप चावल लिया है। घर का कोई भी कटोरा कटोरी आप सेट कर लें, उसी से चावल और पानी नाप के लीजिएगा। तो मैंने चावल को धो लिया है और धोने के बाद इसको रेस्ट करने के लिए नहीं रखा है। धोने के बाद तुरंत ही हमें चावल को डाल देना है इस मिक्सचर के साथ। आप चाहें अगर तो पहले भी चावल को रख सकते हैं, जिससे कि आपका कुकिंग टाइम जो है ना वो कम लगेगा। आप थोड़ी देर में ही बनाकर रेडी कर सकते हैं। नमक डाल लेते हैं आप स्वाद के अनुसार।
और अब डालेंगे पानी। जो पानी में हमने वड़ियों को उबाल के रखा था ना, उसी से ना, उसी पानी को यूज़ करेंगे। लेकिन जिस कप से चावल नापा था ना, उसी कप या कटोरी से हमें पानी डालना है। तो मैंने एक कप चावल लिया है, अब हमें ढाई कप के आसपास पानी डालना है। तो मेरे पास पानी थोड़ा ये जो उबले हुए पानी थे वो कम पड़ गए थे, तो मैं थोड़ा सा नॉर्मल पानी डाल रही हूँ और आधा कप और ऐड कर लेंगे। लगभग ढाई कप पानी डाला है, जिससे कि आपकी जो पुलाव बनेगी वो बहुत अच्छा खिला खिला बनेगा। यहाँ पर मैंने नॉर्मल राइस लिया है, आप बासमती राइस भी चाहें तो डाल सकते हैं। अब जब चावल डल गए हैं, पानी डल गया है, सब कुछ डलने के बाद हमें इन बड़ियों को डाल देना है। अच्छी तरीके से इनको मिक्स कर लेना है और ढक कर लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें इसको पाँच मिनट के लिए या सात मिनट के लिए पकाना है। ध्यान रहे फ्लेम आपको एकदम कम रखना है। हाई फ्लेम करेंगे तो या तो ये जल जाएँगे या फिर कच्चे रह जाएँगे। और अब इसके साथ खाने के लिए एक बहुत ही मज़ेदार और हेल्दी सा डिप बनाएँगे जो मेरे घर में सबकी फेवरेट है और सभी को पसंद आती है। आप भी एक बार ज़रूर बनाइएगा, देखना आपकी भी फेवरेट बन जाएगी। तो मैंने क्या किया है, एक गाजर लिया है और उसको छीलकर पतले वाले बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। अब एक कटोरे में थोड़ा सा दही लिया है, लगभग एक कप, लगभग चौथाई कप के आसपास पानी डाल देंगे क्योंकि दही काफ़ी गाढ़ी है, तो इसको हमें थोड़ा सा पतला करना है और विस्कर से एकदम स्मूथ कर लेना है। लम्प्स नहीं रहने चाहिए, दही एकदम स्मूथ हो जाए तब हम इसमें गाजर डालेंगे। तो मैंने थोड़ा ज़्यादा गाजर कद्दूकस कर लिया क्योंकि मैं इसके पराठे भी बनाने वाली हूँ। लगभग आधे गाजर का मैं जो कद्दूकस किया हुआ मिक्सचर था वो डाल दूँगी इस दही के साथ। थोड़े से सूखे मसाले ऐड करूँगी मैं, जिसमें एक छोटी चम्मच डाला है मैंने भुने हुए जीरे को हल्का सा क्रश कर लिया यानी कूट लिया है। नमक डाल दिया है स्वाद के अनुसार, आधी छोटी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएं। आप अगर गाजर नहीं डाल रहे हैं तो इसमें थोड़ा सा चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन गाजर है तो इसमें अपनी ऑलरेडी मिठास है तो चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर देखिए जो हमने चावल रखे थे कुक होने के लिए, ये बढ़िया से कुक हो गए हैं। अब हमें क्या करना है, गैस का फ्लेम एकदम कम करके इसके ऊपर एक तवा रख देना है लोहे का, और वापस से इस पैन को यानी कढ़ाई को हम इसके ऊपर रखेंगे ताकि चावलों के अंदर जो नमी रह गई है ना वो अच्छी तरीके से चावलों को एकदम खिला खिला बना दे। और फ्लेम एकदम कम रखिएगा। तब तक चलिए अब हम डिप के लिए तड़का तैयार करेंगे। तो मैंने पैन में थोड़ा सा घी डाल दिया है, लगभग दो चम्मच, और इसमें डाला है आधी छोटी चम्मच जितना जीरा। थोड़ा सा डाल देंगे इसमें हरी मिर्चें, मतलब एक या दो बीच से कटी हुई। तीन से चार लहसुन लिया है, उनको बारीक बारीक काट लिया है, और एक प्याज छोटा सा जिसको मैंने मोटा मोटा कट किया है। प्याज को हमें थोड़ा बड़ा बड़ा टुकड़ा काटना है और अब इनको हल्का सुनहरा होने तक भुनेंगे। बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, बस जैसे ये सॉफ्ट हो जाएंगे ना, समझ लीजिए प्याज एकदम नरम हो गए हैं और इसमें जो कड़वाहट होती है वो निकल गई है। तब इसमें लास्ट में हम डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर थोड़ी सी, ताकि बढ़िया प्यारा सा कलर आए। और इस गर्मा गर्म तड़के को हम डाल देंगे हमारी तैयार की हुई डिप या फिर रायते के अंदर।
और बस इसको अच्छी तरीके से मिक्स करने से पहले थोड़ा सा धनिया का पत्ता डाल दीजिए और बढ़िया से मिला लीजिए। शानदार से डिप आपके पराठे, पुलाव, किसी भी चीज़ का स्वाद कई गुना बढ़ाती है। तो आपके लिए झटपट सा ये है। चलिए अब हमारी जो पुलाव है वो बढ़िया से तैयार हो चुकी है। देखिए एकदम खिले खिले चावल बने हैं। मैंने यहाँ पर नॉर्मल राइस लिया था, फिर भी ये काफ़ी अच्छे से खिले खिले बने हैं। आप अगर बासमती राइस ले रहे हैं तो और भी ज़्यादा बढ़िया है। चलिए बढ़िया से तैयार हो गए तो ढेर सारे धनिया के पत्ते बारीक कटे हुए डालें और लीजिए इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। हमारी रेसिपी का इतना गज़ब की खुशबू है कि पूरा घर महक उठा है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर आपने इस तरीके की वड़ियों वाले पुलाव नहीं ट्राई किए हैं तो। मुझे लगता है ये आपके लिए भी एकदम नई रेसिपी है। देखने में कितना लजीज लग रहा है। इसको हम सर्व करेंगे हमारे गाजर के रायते या डिप के साथ में, जो इसका स्वाद कई गुना बढ़ाएगी। और ये इतने टेस्टी थे कि मेरे लिए कुछ बचा ही नहीं, सबने मिलकर ख़त्म कर दिया। आप मेरे चैनल का मेंबरशिप ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, जहां आपको और भी नई नई रेसिपीज़ देखने मिलेंगी। अगर आप नए नए और यूनिक तरीके के पुलाव देखना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दिया है, जहां आपको एकदम यूनिक तरीके के पुलाव देखने मिलेगी जो आपने पहले कभी देखे भी नहीं होंगे। तो रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, अपने बच्चों परिवार को खिलाइए और ख़ुद भी खाइए। चलिए कल आपसे फिर मुलाकात होगी एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.